अब अब बच्चों कैसे आप लोग आई होप यॉर डूइंग वेरी वेल लाइफ तो बच्चों आज का जो चैप्टर हम उठाएं वो है पॉलीमर पॉलीमर जो चैप्टर है वो आपका एक सौट में हम कस्का खतम करेंगे और एक सौट में हम लोग समझेंगे कि एंटायर प चैप्टर कंप्लीट नहीं है तो वह क्या बोलते टेंशन में आ जाते हैं ऐसा कोई चैप्टर बताइए जो अभी फटा-फट हो जाए और वहां एक्जाम भी बन जाए तो मैंने बहुत सोचा कि चलो फिदिक्स से उठाए जाए जाए या मैतमेटिक्स उठाए जाए फिर है तो ऐसे कहशार से मैं सोचा कि पॉलीमर हो गया वह गया कैमेश्टीन एवरेदेय लाइफ हो गया एसंड ब्लोग हो गया तो इस तरह कि जिन चैप्टर से कि इस लिक्षाप करो वाइंरे करूंगा तो अब शुरू है तो बच्चों समय से तहां कि पॉलीमर क्या होता है रेलिकम के लिगने में टाइम जाए जाए गारे मुझे करना है किस वीडियो को कम से कम एक बनाना था निए टाइम हो एक है है वो टाइम बहुत क्रीशल चीज है तो मैं ऐसे लिख दिया करूँगा बस समझाने के काम किया करूँगा ठीक है तो पोलीमर होता क्या है देखो बहुत सोट में लिखना है जो समझ में फटा-फटा आ जाए जियांट मॉलीकुल जियांट मनला बड़ा विसाल तो एक बहु मॉनोमर मिलते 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 कहा बना दिया पोलीमर के जो प्रहुति प्रोशेस एक्ष python को कि रेक्षिमर कह सकते हैं और दो सारे रेक्षिन का फॉलो करकर बोलते हैं बहुत सिंपल में समझाया बच्चों बहुत सिंपल में पॉलिमर क्या होता है और आसपास अपने जो भी चीजे देख रहे हो वो सारी के सारी पॉलिमर ही है इसे में एक जामपल लूँ अगर समझो यह पेन यह पेन क्या है यह पेन एक पॉलिमर है क्यों कि यह भी रिपीट होते हूं जी चीजज को रिपीट करते चिए पूरा बन गया रहा है तो इस पूरा बन रहा है तो मते हैं घ्रियका अब आगे देखते हैं इसे नोट करोघन एक तक मism ben PATI । तो बच्चों चलो, polymer का टाइप समझते हैं, ताइप क्या है, दो तरह के टाइप होते हैं, वैसे और भी तरह के टाइप से होते हैं, इसके जो हम लोग आगे ज़स्ट पढ़ेंगे, ठीक है, लेकिन जो basic classification किया आता है, वो दो तरह से किया आता है, एक को कहते हैं, हमो पोली इसमें लिखाए एक लाइन में एक लाइन भी नहीं एक चुलिए कि क्या बोल रहा है वंली वन टाइप ओफ मॉनॉमर सिर्फ एक तरह का मॉनॉमर हो तो उससे जो पॉलीमर बनता है वह हो मोपॉलीमर होता है कहने का मतलब क्या आपने पहले देखा कि मैंने लिखा था हो यूश कर रहे हैं हो एक ही तरह का है एक ही तरह काम तो बाततल इसको बोल पॉलीमर बना औरookie पडि spreads UK है रहका ठीक है तो यह हमोपोलीमर हुआ उसके बाद इसके कुछ एक्जामपल से डिटेल में जाएंगे कि हम लोग वन बाई वन सारे एक्जामपल को डिटेल में परने वाले हैं लेकिन फिर भी आप एक्जामपल से महलों पॉली इथलीन जोने पॉलीथीन यूज करते हैं घर से पुरक्ति इस दहोरा मोलात तो यह हो गई होमोपोलीमर और उसके कुछ अग्जामपल्स अब आते हैं को पॉलीमर पर क्या λέ़ता है अलब से ज्यादा ये लगा रहे हो ये अलग होगा, या फिर ऐसा तरह तरह के के मोन done उसमें जो होगते हैं मैंलों रियक्षिन होते हैं और स्टै को पोली मरको नाम केंगे को पॉली मिद्यम मे उद्लिक सब्lation कुछ देंगे आते मैं ने अरुम di बस मैंने उठाया है, एक मैंने उठाया है ही homopolymer का, एक मैंने उठाया है copolymer का, तो समझते हैं कि homopolymer और copolymer जो है, उसके कुछ monomer क्या-क्या होते हैं, ठीक है? ये कुछ याद करने वाली चीज़े हैं, आपको याद करना ही परिंगी, यहां से वीडियो आगे मत ब्रहाना, इस पार्ट को याद करना है यह जो ब्लैकबोर्ड पसे अब लिखा हूआ है यह याद करनी है во Naam ₹Off बता रहेता हो किस तरह से लिखा हूआ है तो देखो समय हमो पोलिमर, यह सारे यह हमो पोलिमर होन है हैं और मनमर कहा हुँआ हैं इनके मोनमर हुए इनके मोनमर हो इनके मोनमर हुइए की करेंगे तो while होता है तो पॉलीविञील को राईट जुवह को याद कर दियाना सब इंपोर्टेंट है कुश्वन कहीं से पूर्टेंट पीदी का मॉनोमर क्या होता है टो शीलता है वे ची इसा यूरीध कीब की जो रहे ह Shame तो जो आपका और बना है और उसका मोणोमर भी बोलते हैं A-C-R-I-L-A-N है, ये O-R-L-O-N है, ठीक है, ये किसका मॉनोमर क्या है, इसका मॉनोमर ऐक्राइलो नैटराइल, polyvinyl acid, poly फिर से आ गया, तो poly को टादो क्या बचा, vinyl acid, vinyl acid is the monomor of polyvinyl acid, ठीक है, देखो, दो-ती मार देखोगे न, याद कर लोगे, क्योंकि देखो अगर यह सब याद रहेगा और इससी कुर्शन आ गये तो फटा-फट बनेंगे और बाकी सब बना लेंगे और आप बैठे रहो गे तो फिर आपको लगया कि कास याद कर लेता मैं कास याद कर लेता मुश्किल से मुश्किल से पेसेंस रहोगे तो दस से को फटो को पोलीमर में देखते हैं को भागा कि किसन बनाये बनायों और मिनायल को राइट और विनायल दीन बढूराइड से shadow of ride अरा एक vap savage तो को नाकुब तो सारान इससे बना हुआ है, सान किससे बना हुआ है, सान किससे बना हुआ है, यह स्टिरीन और एक्राइलो नैट्राइल से बना हुआ है, एक्राइलो नैट्राइल, ब्लूटाडीन और स्टिरीन, देखो, ए बी एससे बना हुआ है, यह आपका, ए बी एस, ब्लूटाइल र ठीक है n-b e rubber को टाइप सोते हैं आगे लोग करेंगे विची से बोलते हो से बना एकरलो onorgan apporealo buta兩 wonders can假 ठैक है में थोद्हुरा patymus rakeau मैं हटजाता हों सामने से अब नोठ करो इसे ठीक है और अराम इसको स्क्रीनशूर्ट मत लेना पहले बहुत लेना, इसको कॉपी में लिखो क्योंकि जब लिखोगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा, आपको मैक्सिम्म याद भी हो जाएंगे अब इसके बाद तीवाद देख लोगे, 10 मिट दे दोगे तो बिलकुल अच्छे से याद हो जाएंगे ठीक है और याद करना बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि इस सवाल भी बहुत बार पूछी जाते हैं और इस बार भी हो सकता है कि पूछा जाए तो 17 आपको दिमाग में बिल्कुल घुसा लेने हैं ठीक है चलो इससे मैं एरेज करता हूँ इस फिर्ण हम कर रहुठ ना पूंबब कि थो ड्माण इसमयं इसमय मोनमर 2 ऊपको स्को को जाए ठीक है तो नोट के संचे इस मुझते हैं kinda आ यह लिखावा ऐट सब्कूप रेंडब को फॉलियंगे कि य क् सिर्फ लॉजिक स को ऊंज़ है और समय भी नहीं कितना आप लिखो और उसको समझने कोशिब करो तो मैं समझने कोशिब करूंगा समस्थ ना रैन्टम को पोलिमर फिर यह एक मोल ओमर रिपरेंट करने का तरीका को दि certificate मालो कोई मोल नी कर रहा है जहां वहाँ ए चला गया जहान म वहां चला गया और खर burnout बना गया एक पोलीमर तो ऐसा पोलीमर मौनोमर का कोई अरेंज्मेंट न हो जहां मन से Аघ्यौ जो पोलेंगे लेंडम को पोलीमर की क्यों मैं जो रहा है एक तरह नहीं है कौ पोलीमर थो है एक को छोड़कर दूसरा बन रहा है और यूज कर रहे हैं तो बच्चों बाता है को ब्लॉक को पॉलिमर होता क्या है समझते हैं आपको दिख रहा होगा यहां पर कि एक अल्टरनेट फॉर्म में कि ए बी ए बी ऐसे आ इसमें पूरी अगया समझ रूख हो गया एक यहां पुरा ब्लॉक को पास करना पड़े यहां एक मदखशा आएगा तो इस तरह से लिए की ये ये भी हुआ ठीक है फिर ये बी हुआ फिर ये अहुआ फिर ये फिर ये वश्री बी हुआ इस तरह से आ रहा है ठीक है लेकिन अगर ऐसा हूँ भी फिर भी फिर भी फिर भी फिर ए फिर ए फिर ए फिर ए फिर ए ठीक है फिर भी फिर भी फिर भी फिर भी फिर अपका भी फिर ए फिर ए फिर ए फिर चलता रहा गाए देखो जैंस वहाद ना अंतर अंतर यह समझोगे इसमें पूरा आएगा बहुत सारे एक साही रिपीट अवा लेकिन बहुत सारे एक और छोड़े अधार जाकर रिपीट फिर यहां पर किने हो जाने के बाद फिर से रिपीट हो गाई ए तनहीं आ कि इसके बाद आता है, तो यहां से इसमें कि उत्या को यह है एक तरह का यह लोगे उस से फटा-फट पॉलो UnFamon इसमें और इस वाणी में क्या है इक फटाफ यह होता है, यह गैज हो की हो हो बाकी जो पोलिमर है वह वर्टिकल हो उसी होरिजेंटल से वर्टिकल वाला यहां से ग्राफ्ट को पॉलिमर को पॉलिमर बहुत सिंपल था इसे नौट करो हम आगे वरते हैं कि क्या होता है थोज़़ा सा मैं जल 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 रिव्यू देता हूं आपको देखो रैंटम रैंटम जहां वहां जहां वहां होगा और बन जाएगा एक पॉलीमर उसको बोलेंगे रेंडम को पॉलीमर एक के बाद एक आता है ब्लॉक में क्या आता है जोड़े में आता है पूरा समूह आएगा फिर उसके बाद फिर एक समूह आएगा फिर बी का समूह फिर आएगा फिर एक वोटे कल और विल सकते हैं लेकिन वाटीव पोलीमोर और ये जो दो अगय रखते हैं कि इसमें और क्या है ठीक है लेक सब्च्राइब देखते हैं अभी हम लोग परेंगे classification of polymer. Polymer को classify कैसे करते हैं? अभी जो topic है वो है classification of polymer on basis of source. Source के basis पे. तो ऐसे all classification इसे की force के basis पे कैसे classify किया जाए? हना synthesis कि किस तरह से बना जाता है polymer को उसके basis में कैसे classify किया जाए? इस तरह कि क्लासिफिकेशन आपको बेसिकली अभी पर ने मलब इसके बाद दो और क्लासिफिकेशन है यह क्लासिफिकेशन क्या है कि पाया जाता है आपका पॉलिमर उसको समझते हैं पहला आपका है बीना time waste करें अईसे कोई polymer जो की जीवयां तो कि पाये जाते हैं एसे बोलते हैं natural पौलिमर समझ मिए आ गया कुछ natural polymer मा लिखहे और इससे मोनवर लिखें कि किस से बना है ये तो कितने एक दो तीन चार पांच छे यह हैं और ये 6 मैंने dei सवाल आते हैं इसका मूमर बता हिय पहला हो पॉली सेचिर्ट अगर अपने बहुंलकुल समझ में आगे हों ऑनले व kept afterman नहीं आया है तो अभी बताने हैE जरूरत में है क्योंकि अभी बताने जाएंगे तो वो कहें जाएगा बहुत साइच चीज है तो अभी सही नहीं है आपका पॉलिसेट जो है वह हम लोग बायो मोलकुल जब करेंगे तो उसमें समझेंगे तो पॉलिसेट जो है वह मोनोसेट से बना हुआ है सिंपल है पोटीन किससे बना हुआ है अमिनोजिट से बना हुआ है पता है सबको लेकिन अलफाएल अमिनोजिट से आप अच्छे से अ ब्रॉडली डिफाइन कर सकते हो हो एल का मतलब ये लेवो लेवो टेक्स्ट्रों क्या होता है अपने और और नहीं पर है तो अभी बताना अभी बताना वैर्थ है तो अभी बताना सही नहीं है पॉलीमर चल रहा है क्योंकि पूरी और चैप्टर हो जाएगा और अच्छी बात यह बच्छों की पॉलीमर में इस लेवो क्या होता है यह नहीं पूछेगा यह आपका जो टॉपिक है उससे पूछेगा तो जब वह है उसको वह सी सब्वाद किया होता है इस पौछेगा पर्चा और यह प्लांट से पाया हुआ मैटेरियल है यह भी रबर टाइप ही होता है और उसजटरी का नाम है परचा तो यह उस्तरीक का नाम है वहां से निकालाजाता है वह रहता है ट्रांस पोली-ाइस,… पूटा पर्जह को अब त्रान्स अ पोली आईसो प्रिंस इंद है और ट्रांस पोली इस स्टेटे से स्ट्स्रांस क्या. जब इसको नेक क्यों नНеचलको परनेंगे आगे इसको और नेम से बला जाता है इसो प्रिंस को तो ये भी हम लोग समझेंगे अभी बताना सश्क्राइब नियान उसा सिभक नटकों जब्स काम स मतलब से नेट्रल् डालवाइब शम नच्मण जबना जाता है और आपको नए हमने बने ऊच्छ औरcled यह गया सेमी सेंथेटिक पॉलीमर इसे कोई याद रखना जो वही दिखा रहा हुआ जो पूछा जाता है ठीक है तो याद रखना में एक भी जाम पर मत छोड़ना सब याद रखना टो याद दितनी भी सेलोज की टाइप होते हैं सेलोज असेलोज नेटरेट लोज फॉर्म यह सब जो उती हिससे ही सेन्थेटिक ही होते है एक आता है रेवन भी सेल्लोज से भी बना हुआ है तो रेवन भी से भी बनता है तो रेवन हो गया यह यह सब याद कर लो कैसे लोगे लोज नैट्रेट लोज जैंथेड रेओन सेलोज और क्या है इसलोज एसिटेट ठीक है इतना एक्जामपल याद करो कि सेमी सिंथेटिक पॉलिमर है जो की नेच्रल पॉलिमर को ही उठाओ उसमें कुछ केमिकल जोचा कर दो और बच्छो बनाना है जो बन बन जाएगा वो सेमी सिंथेटिक पॉलिमर कहलाएगा एक्जामपल यह हुआ बस खतम फटाफट आगे बढ़ते हैं तो बच्चों एक छोड़ा सा पॉलिम हम मतलब कि हम सार इंसान पेर पहुते हैं उसमें जो पॉलिमर हो जाता है उसकरों संधिया उसे पॉलिमर कहते है तो फाउंड़ी लिविंग ऑरगेंजम में यह पाए जाता है थिक है बहुत SIMPLE है में मिली आ ऐसा पॉलिमर और यह क्या है एक तरह का नेचर से लग थुई ना है तो नेचर पॉलिमर ही एक तरह का नेचर पॉलिमर ही है इसे को एक्जामपल लेख ना जिसे की पॉली सेचरेड हो गया पॉली सेचरेट थिक है और एक्जामपल लिए सकते हो डियने आरेने यह भी बायो पॉलीमर में आता है और क्या ले सकते हो जो आपके प्रोटीन है प्रोटीन आपके आपका बायो पॉलीमर इसको कोने में साइड में लिख लिया करो ठीक है बाच्चो चलो तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि सिंथिक अगर सेमिया जाए तो सिंथिक पॉलिमर सिंथिक पॉलिमर से थे क्या होता है इंसानों के द्वारा बना जाता है में मैं मैड हूता है इंसान और बना जाता है तो मैंमेट पॉलीमर हो गया प्रिपेर इन लेबोरेटरी ठीक है अब ऐसा नहीं बोलोगा कि इंसान के दौरा बना जाता है क्योंकि अफकोस नेचर से कुछ लिया होगा अफकोस लेकिन हाँ नेचर से कॉम्पोनेंट तो होगा लेकिन वह बहुत इंग्नोरेबल हो जाता है क तो पुसल्ट प्रोसेस है जो से पाजाता अफकोस सकता बिल्कुल कॉंप्टिस का नेचर और इसको और ह revoldf पो में बना रहे हो लेकिन असफे Nowadays कर रहे हैं तो ज़ो आम्यस चाहिए प्रॉसचने मिश्य भाफ इन लेकिन आप हैं कए समसर में जो मैं हैं उसको बनाने मैं जो रहा है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है और बहुत हो नीतर से निकाल से न्खाल थे वो बहुत कम है उसके में पर में इनसानों के दोबनाई जाता है है प्रिप den लिब एध में कब्लियदे बनाओगे लच में जो में जाता है वे शिंथेसी भूण कि खेरिवान हो गया उसमा और पॉलिफ发 आथा ट्रीन हो गया पॉलिश्टिहें करते हैं और नेक्स्ट क्लासिफिकेशन देखते हैं क्लासिफिकेशन है कि और बेसिस ऑफ मॉलेकुलर फोर्सिस पर हम लोग देखेंगे कि क्लासिफाइब कैसे किया जाता है पहला इसमें आता है आपका इलास्टोमर जो यह सब बहुत से तो इसे ज्यान समझना ठीक है मैंने प्वाइं दिखा ज्याएब करना पादक आफट आपको याद हो जाए तो इसको इसको स्वेंट करने के लिए मैंने पांच पुईंट लिखें पहला प्योंट है कि पौलीमर पौलीमर हैविंग इलास्टिक प्रोपर्टी इलास्टिक मतल प्रपर्पर्टी तो होगी रबर में होती है कैंड रिटर्न टू इट्स नेचुरल या ओरिजिनल सेप आफ्टर स्ट्रेचिंग घीचना तो जब घीच रहे हो और घीचने में जब छोड़ोंगे तो नेचुरल पोईशन में आ जाएगा रबर होती है रबर जो लड़किया क्या रहा है बने ने रहे और जोड़ होती है तो वेक श्वड़ा क्यों अपने आगया तो ताकत में आपर यापकर कर पाए फिस में वीख होती है समझ में आ गया, तो वीख इंटर मॉलीक्लर फोर्सिस में इलाश्टोमर में, फिर क्रोस्लिंग का स्ट्रक्चर का स्ट्रक्चर केज़ीं के बाद एक और हम क्लासिफिकेसन करेंगे सेब की बैसिस पे, तो उसमें हम समझेंगे कि क्रोस्लिंग क्या होता है, अभ नहीं पता जब स्लेटेट पढ़ाइब तो समझ जाओगे कि एमॉर्फास क्मधर स्टॉक्चर होता जब सब्सक्राइब इसको इलास्टी सिटी विसको इलास्टी सिटी दोनों प्रपर्टी से पाई जाती है विसकोसिटी प्लस एलास्टी इसको विसकोटी सब्दों में क्या होती है तो विसकोशिटी का मतलब समझो की रेजिस्टेंस टू फ्लो ठीक है लग भेने में रुका वट सिंपल मासा में सम्झो तो इस सम्झो की किसे पानी का गिरा तो आराम से गिर जाएगी जीक अगर आप सहत ले लिए लिए अब हनी को गिराओ गया तो जल्दी नहीं किरेगी वह पहले परतन में इसे यसे कहें तुझको कि टच हो के वह सरकेगी जाए अब वो टाइम के बाद हो ऐसे करो और फिर जाकि वह हनी गिरेगी सद्में आ रहा ह से पानी गिर रहा है उतनी अराम से हनी नहीं गिरेगी सहर है औरख देंगी जहां हो लि Pourquoi रहे है इसा क्योंकि वह जो होती है विपश को सिटी पर भाधा डाल रही है एक जोशेटी क्या बलते प्लोग बहने में वे हाओवर डाले तो बहने में डाले है अ को विसकर आले है इसलिए उसमें रिजिसस्टेंस भी जादा है तो रुकवर्त जादा है वो अराम से गिर रहा है धीरवे धीरवे फानीब काम है तो वो अराम से रहे तो इसी तरह की प्रॉपर्टी विम्श को शिटी नेचर जो है प्रप्रूपर हो गया संथिक रवर हो गया है इतनी भी हो गया साइब हो गए तो बच्चों ये नोट करो और आगे देखते हैं कि इलाश्टोमर के बाद जो आता है का फाइबर आता है तो वो क्या कहता है उसको ज़ला सुनते हैं ठीक है चलो नोट करो मतलब कि यह बिलकुल सीधा सीधे फॉर्म में होता है ठीक है अटेच्ट टुगेदर राइट्रोजन बॉर्ण या कहो ड़ाइपोल ड़ाइपोल इंटरेक्शन तो यह जो इसमें जो मौनमर होते हैं अफ्कोस मौनमर होंगे तो मौनमर जो अटाइच्छ होते हैं एक दूसरे समझव हैं अब अगर डैपोल डैपोल इंटरेक्शन नहीं पता तो अभी तक अगर डैपोल डैपोल इंटरेक्शन अपको नहीं पता और उसा बोलते हैं अब बोलोक没有 फटाफोट अब दूसरी के संचाए प्लस और फिर निगेटीव और इस चलता जाएगा देख रहे हो जो निगेटीव है जो निगेटीव मॉलेक्षूल है ये आपका क्या कहता है एलिमेंट है और ये जो पोजीटीव ärलिमेंट है है pushin इसमें क्या हो रहा है कि एक पॉलिमर बन जा रहा है झिसे हम एक तरह का फाइबर बोल रहे हैं तो यह जो अट्रेक्शन हो रहा है इसको बोलोगे डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन ठीक है इसको क्या बोलोगे इसमें इलेक्टो स्टेटिक फोर्स अट्रेक्शन कारण एक बॉंड बनते चल जा रहा है इसको बोलोगे डाइपोल डाइपोल मालो यह जाकर बार्ण को सेंधे। समझो, हैसे कि मालो यह लो यह Oxygen है यह जाक्सीजञ छोगा तो किसी हरोग होगा मालो लो जैकि ए ऑक्षिजन ऑंपी जाको एक जोडन एक पैभी इस इस तरह से पता है कि ऑोगider और ऑपना रहा है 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 यह बना रहा है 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 यह क्यों क्यों कि के साथ बन रहा है तो है इसे बोलेंगे जाने के जो पर रहे हैं जब आपकी चैप्टर परेंगे और गैनिक और परेंगे तो यह सब चीजे बिल्कुल हवा हो जाएगी ठीक है अब यहां से कोई घीच रहा है यहां से घीच रहा है तो मैं मुझे कोई घीच जाये घीच रहा है तो यह क्लम आख्याई करें तो यह हो लेकिन मेरा हम होने से पहले थोज़र रहेगा थोई दिर रहेगा रहेगा ना टैच तो वो बोलेंगे कि यह मेरे हाथ का टेंसाइल स्ट्रेंथ है तूटने से पहले ब्रेक होने से पहले जितना ताकत होता है उसके अंदर रोकने का वो उसको बोलते हैं टेंसाइल स्ट्रेंथ इसका मतलब कि इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ तो कि जाता है जाता है अगर आप फ्रेक करना चाहो तो आपको जात अगर लगाने पारेगी और ले झांज तेंसील इसकी ज्यादा है सब्सक्राइब कि यह जल्दी घुलेगा नहीं पानी में डाल दिए को फाइबर को फाइबर और तो जल्दी घुलेगा वो नहीं कि फाइबर होता है यह जो समझ रहे हो लेकिन जो खाने पार मिर्शन फाइबर होता है अब यह लोगी तो अब यह प्याइब घ्रिण रहे हो लोगो आप पीनट बटर वह तो उसमें थाइबर का जाता है ठीक है फाइबर एक और्गेनीक कंपऊंड भी है ना समझ में आ रहा है तो फाइबर क्या है थीजामा है देक्वित invistes C सबस्क्रिया थेक्स्टाइल थिआ इसको अलग होता है इसका अलग होता है यह इसको बहुता है आगे पढ़हेंगे भी नि Teles नेक्स्ट टॉपिक जो पढ़ने वाले थिर्मो प्रास्टिक पॉलीमर थर्मो प्लास्टिक पोलीमर क्या होता है फटा फट देखते हैं देखो अच्छा हाँ एक चीज़ और है जो फाइवर जो आपने लिखा था इससे पहले परा था उसको नोट में लिखना है जास उसके बाद कि नैलोन वाज फर्स्ट संथेटिक फाइबर यह पहला संथेटिक इसका थेपन करने पर हांड हो जाएक अजब फटो थंडा करने थेटो वह हाड हो जा आज फाइबर इसका जो इंस इन्टरोड फोता है वह इलास्टोमर से ज्यादा होता है, फाइबर से कम होता है, तो बीट्वीन होता है额 फिच में इसका इंटल मोगोर वोस होता है कि इसका थर्मो प्रस्टिक है नेक्स है। हेवन लॉक्रोड क्रीकिन कमेव बताँ दोगा तो तो मैंने कि इने कि रही हर चिकरे सेप की बारें गरम कर दिया गरम करने बाद में फिखल गया तो बहेगा तो फ्लूट हो गया एंड डाइट फ्लूट एंट बी मॉल्ड इंटु एनी शेप एंड धेन कूल इट अब उसको क्या कि यह मालो समझना एक थर्मोप्लास्टिक लिए उसको क्या कि गरम किया गरम किया देखो गरम करना गाला में तुट बहूंड हो गए धाचा में बनाना तो उसको क्या होगा उसका सेंज हो जाएगा ठीक है और फिर हाड एट रोम टेंपरिचर पर क्या होता है करक होता है सेम्पल है एक्साम्पल समझना प्लिथीन हैं प्लिश्रीण है थर्मो प्लास्टिक के तो अभे पर के टाइम वेस्ट नहीं करना है वन भा वन हम लोग इसका पुले रीक्शन परने वाले है तो सब्ड़ रखो और हम लोग आगे वढ़ते हैं थर्मो कि क्लश पॉल इस ते जड़ी खाते हैं कि एसबकोई है कि यह मिलीG 2500-2545 235 364 ऑowu सिंपल फसं सकंए हिंदी में लिखा है कि ऐसा पॉलिमर जिसे हीट करने पर उसका सेप परमानींट सेट या चेंज हो जाए उसे बोलते हैं थर्मो सेटिंग पोलीमर फिर से उसे उसे ओरिजिनल सेप में नहीं लाया सकता ठीक है जब इसको हीट करते हैं तो यह हाड हो जाता है और बहएगा नहीं तो नहीं बहुत इसमें हो जाएगा नेक्स्ट है कि इसमें परहा ही जाता है यह इस तरह से पता चलावगा कि तो इसी तरह से इसमें क्या है कि आप जैसे पड़ती आरो आगे आप पड़ती जाओगी सब चीजे तो अभी अगर सब पहले बता देंगे तो फिर जो फ्लो है वो खराब हो जाएगा तो अभी करते हैं बैकलाइट जो है वह एक जामपल थर्मो सेटिंग का क्या होता है यह क चलो बच्चो यह क्लासिफिकेशन खतम हुआ अब हम देखते हैं जो आपका क्लासिफिकेशन और क्लासिफिकेशन क्या है ऑन दे बैसिस अब पड़ेंगे तीनो मेंने साथ में लिए फटाफट हो जाएगा फटाफट खतम करते हैं लिनियर पॉलीमर देखो अश्रक्र इस तरह से तरह से नदी बेह रही है उस तरह से लेकिन इसके ऊप्र एक स्टैक हो तैक में चरहा हुआ होता है ऐसे पॉलिमर इसका प्र प्रपर्टि क्या होती इसकी जादी होती है हाई melting point और बोलिंग पैंट, melting point और बोलिंग पैंट भी जयादा होता है, हाई tensile strength, tensile strength क्या होता है मैं जश्ट बताया, तो समझ गए, इसका tensile strength भी ज़्यादा होता है, note में क्या लिखना है कि all fibers are linear polymer, जितने भी fiber होते हैं, सारे के सारे linear होते है, इक्जामपल में से एक लोग से लोग सिल्क, नाइलोन, टेरिलीन, इटिसी, डेकरोन, वेगरा, जितने भी fiber है, सब के सब linear polymer है, ठीक है, linear polymer दो तरह से बन सकता है, एक condensation करके, एक addition करके, अब यह क्या होता है, यह जिसके बाद परेंगे, condensation और addition, ठीक है, तो इसके बाद हम लोग परेंगे, तो linear polymer दोनों तरीके से बनाए सकता है, condensation करके भी और addition करके भी, समझ्या गया, इसे कुछ और example है, जिसे पीविसी, HDB मतलब क्या high density, polythene, PVC मतलब polyvinyl chloride बता चुके है, poly peptide जो होता है, ओ भी हमारा linear form में होता है, ठीक है, उसके बाद है branch polymer, यह दो branching है, linear है, सीथे बात है, सीथे जा रहा है, इसमें branching भी है, इसमें क्या थो होता है, branching भी दो लिखा हुए, long chain है, अपले side या branching है, side या branching processing भी होता है, समझ में आ रहा है, प्रपर्टी क्या होती है, low density होती है, low melting point होती है, low tensile strength होती है, simple है, example क्या है, LDP, LDP क्या मतलब होता है, low density, पोलती है, आगे हम लोग परेंगे, glycogen हो गई, starch हो गया, यह सब क्या होता है, कि branched polymer होता है, ठीक है, example याद करते जाना, ठीक है Crosslink polymer क्या होता है, देख रहे हैं आपको, कि यह अभी एक linear form में है, लेकिन एक दूसरे से Crosslink होता है, अटेज्ट है, देख रहे हो, यह attached है, तो इसको बोलेंगे Crosslink polymer, समया रहा है, इसकी property क्या होती है, हाड होती है, रिजिड होती है, हाड, रिजिड, बिटल, हाड रिजिड ग्लास तो भी ग्लास होता है लेक्श बिख जलदी तूट सकता है तो सब क्या भिए बृटल मैटेरियल हो गए। सांन में आ गया। इतने भी होते है। उससा बृटल ही होते है। और हाड अड़ेट दो होते ही है अल्वेस फॉर्म बाइक अनदेसेसन यह सिर्फ गंडेसेसन बनाना पॉसिबल है एक पर एक्जाम में पुछा भी गया था कि बैक लाइट जो है वो किस तरह से बना जाता है एडिशन से या कंडिशन से बना जाता है क्योंकि आलवेश फॉर्म बाइक अगया इससे तीनों साथ में लिख दिया फटा फैडिस को लिखो आगे हम लो देखते हैं कि क्या है एड दिख रहोगा यह बेक लाइट से बनी हुई चीजे है इस तरह से बनाई जाती है समझ में आ गया चलो बच्चो आगे हम लोग देखते हैं एडिशन और कंडेसेशन बढ़ने से पहले यह चार्ट एक बार याद कर लो ठीक है यह थर्मो प्लास्टिक और थर्मो सेटिंग क क्लासिफिकेशन और यहां भी अभी लिखा हुआ है यह संथिस के बैसिस में मलब कैसे बनाया जाता है इसको इसको क्लासिफाइब कर सकते कोई दिकत की बाद नहीं है एडिसन पॉलिमर किसे कहते है पहला अच्छा से लिखा हुआ है यह आपको समझा देगा कि एडिसन मॉलिकुल रियक्ट करते हैं और रियक्टर के एक निया मॉलिकुल बना दिये हैं फिर सुनना जब दो या दो से ज्यादा मॉलिकुल रियक्ट करके एक निया मॉलिकुल बना देते हैं या निया कंपाउंड बना देते हैं तो उसे बोलते हैं हम एडिसन रियक्शन ऐसे रि में क्या होता है कि number of multiple में होता है whole number multiple में होता है कहने मतलब अगर आपको याद होगा आपने electricity परहा होगा तको याद होगा quantization of charge q equal to any q equal to any charge क्या होता है मैं इसा integral multiple में होता है उसी तरह सा कुछ ये भी है कि जो इस polymer का जो polymer में सा integral multiple होता है किसके दिस्से यह पिल रहा है किससे बन रहा है मोनुमर से तो इसके मोनुमर से इससे का मोनुमर को पर मास number मैं इसी इसी यह लिखा हुआ है यहाँ पर सेकंड पॉइंट यह लिखा हुआ है तो बच्चों देखो यह जो मास है मास किसका है पूरा पॉलीमर का एडिशन पॉलीमर का इकपल टू एन एन क्या है हमेशा होल नमर में रहेगा होल मतलब कि 12345 इस तरह से जाएगा ऐसा कभी नहीं हो स एम क्या लिखा हुआ है जिससे यह बना है तो यह फर्मुला को फॉलो करेगा और आपका एडिशन पॉलीमर ठीक है नेक्स पॉइंट जैखते है फटा फबच्चों जेनरली इंवल्वान मोनोमर इसमें क्या होता है क्या होता है कि मोनोमर जो होता है उसमें डबल और बना है इसे चैन ग्रोथ पॉलीमर भी बोलते हैं इसमें क्या होता है कि फॉर्म बाइक कंडिसेशन रियक्शन प्लस एलिमिनेशन ऑफ एस्टू अल्कोहल एक्शन क्या होता है पहले समझते हैं देखना बच्चों जब आप एडिसन पॉलिए डिसन कर रहे हो समाझ कि जब जोड़े मंकुल को जोड़ते और कंपॉंट बनता हैं मलकूल को बनता है उसको चीबन aşभी प्रोडटत एप coordinator, łगि consider, scrap, program जो एक्स्ट्रा जो बन जाता है वह ऊग्सथ शल्म निकलता है तो इसी में डिखना है कि होता है कि इसक्ता हらक जोड़ीमें लिखמן गलता है पहतन बस निनलता है बनता है इस में बनता है इसमें निकलता है इसमें कुस निकलता है flat यहाद रखना इसक गल नहीं आपके और Spanoux मल्म्माराइ निए इसमे उड बनता के जादा जयादामनमार होते हैं फंचनल वटा ही होगा पता ही होगा नहीं पता हो यह चार्ट आप हो दिखर हो गई पोपलर फंचनल ग५ है इसको अगर याद रखानौ सकते तो याद रख ऐसे called as step growth polymer, इसको step growth polymer भी बोलते हैं, समझ में आ गया, तो यह हुआ addition और यह हुआ condensation, आपको अगर कुछ reaction बताता हूँ, मैं जैसे के देखो, यह दिख रहा होगा, यह addition polymer के कुछ reactions है, ठीक है, इसके note down कर लो, ठीक है, उसके बाद आपको दिख रहा होगा बच्चो, condensation polymer के कुछ reactions है, यह है condensation polymer के कुछ reactions, ठीक है बच्चो, इसको note down कर लो, ठीक है, अब बच्चो की एक point है, उसको note कर लेना, यहां सुनना, addition polymer तीन step में होता है, फिर से बोल रहा हूँ addition polymer लिखना, सत में लिखते जाना, addition polymer follow three steps, पहला chain initiation, दूसरा chain propagation, थर्ड chain termination, यह तीन step को follow करता है, और यह तीन step कैसे कैसे होते हैं, यह भी एक mechanism है, लेकिन इस mechanism से सवाल नहीं आते हैं, आपके exam में, बहुत rare chance है, ठीक है, तो इस वीडियो में मैं इसको नहीं रहा हूँ, तो अगले मैंने साब को बोला है पहले, कि मैं एक भी चीज नहीं छोड़ूँगा, त हतम हो जाएगा, तो उसके बाद एक वीडियो आएगा, जिसमें मैं mechanism समझा दूँगा कि chain initiation, chain termination, chain propagation यह सब क्या होता है, ठीक है, अभी इसमें include करना जरूरी नहीं समझता हूँ मैं, ठीक है, उसके बाद जब next video इसके बाद आएगा, उसमें मैं clear कर दूँगा mechanism of addition polymer, ठीक ह चलो बच्चो next topic देखते हैं, तो बच्चो next topic हमारा क्या है, next topic है हमार rubber, देखो ध्यान सुनना, अभी यहां से जो भी आगे बताने वाले हैं, वो काफी जदा important है, क्योंकि most of the questions जो आते हैं polymer से, वो यहां से आते हैं, ठीक है, तो अब इसके बाद जो भी topic बताने वाले है इसको लेकर इसके बाद झो भी topic बताने वाले हैं, जो भी चीज़ हो इसको ध्यान से note करना और लिखना और याद करना ठीक है, तो start करते हैं बच्चो rubber, बहुत तरके होते हैं, ठीक है, नैचुल रवर क्या होता है, नैचुल रवर होता है unnatural patriot paper, clear बहुत Macron है, जोने इस्ट् क्या होगा पर न दो जो कि पहले ही तो इसको स्ट्रेच कर ते कि भाद छोड़ दिए तो ऑज स्कुल्ड़ ने पर आ जाएगा क्यों क्रॉस लिंक इसका लेयर होता है एक दूसरे होता है तो एक अगर आ रहा है तो बाकि सब को घीच के लिए आएगा समझ में आ रहा है तो दूद केलेवान है यह होता है zone डेक्स जो से मना जाता है स्हेटेट से मैं पाहिए उसाता है चैनल लिन जरता है यह क्या होता है लिन्य पॉल् waterom गज में और झाल कंड़ जो शहता है याद रखना इसको नेक्स्ट क्या लिए वाच्चो नेक्स्ट है कि ये नेच्ट रबर को हम सिस वन फोर पोली आइसो प्रेंग भी बोलते हैं ठीक है इसका स्ट्रक्चर दान लो दिखना आइसो प्रेंग का स्ट्रक्चर हो जाएगा यहां लिग देता है में नेच्ट का जो नाम होता है शुष का श्रक्चर होता है इस तरह सी ठीक है इधर होता है CH3 और इधर होता है तो बच्चों यह क्या है यह तुम्हारा आइसोप्रीन याद रखना है सक्चर ठीक है आइसोप्रीन इसे टू मिथाइल वन थ्री बूताइन भी बोलते हैं समझा रहे हैं देखो नमीं कर लो वन यहां सब्सक्राइब टू थ्री फोर तो यह यह दो है इसी से इसी को अटैज करते जाओ तो आपको यह बन जाएका और इसको ऐसे लिखेंगे जैदर पर आँपर में इन मतलब कि जितना टैज करते जाओ यह यहां इन हो होगा ठीक है तो यह आपका बन गया किया बच्चो शिस 1-4 ठीक है फोली आई तो प्रीम ठी यह दोनों क्या पॉजिशन पर हैं ठीक है लेकिन जब दूनों एक डूसरे के अपोजिट में होगा जैसे देख लूसी डेवल बॉंड्सी इस तरह से यह चीएश टू यह जाएगा जाएगा शुट्थ यहां यह एच देखे यह और यह क्या आ गया इसे बोलेंगे ट्रांस तो टो फॉसन गूप पर शेक्ष्ट तो सिस्ट फॉर्म में रहेगा और अपोजिट शैन में तो ट्रांस इस बोलेंगे ट्रांस वन फॉर पोलीए सो क्या है ँप से जो जो हैए उसके इसको निकाल काल यह होता है यह इसका है इसका होता है यह ने तो के लाध्य के कमपेयर में और आजैका आपको घ्य quote शिर जो होता है ने रूट के नल जो पहना इस ते में इसका यूट करने जो नहीं यह सका इसका इस काchosya यह तोसकर बेटर भॉता है jewelry पर आपोटन है क्या आज घ्रिबरर कम आज्रों 9 5 8 हैंativo करो आगे देख्रीभी नी को सुर्थ करने से पहले चुटा सब ठापिक आता है जो की है वलकानाईजीशन यह बहुत इंपोर्टेंट है क्या होता है जरा समझते हैं फटाफट लिखा हुआ है हीटिंग फ्रवर विद सल्फर और सल्फर कंटेनिंग कंपाउंड्स एट लगबल लेबर देर सो डिए सेल्सियर्स फूर फ्यू आवर्स इस वलकानाईजीशन कहना है मतलब है कि जब रबर लिये नौर्मल रबर ली निचरल रबर उसमें क्या किया है हमने उसको गर्म कि दक법 कि लिए चोंहां है टरके ना capacity अगरांगा शुक्क कुछ मढग वह संमंदे तो गच्चा रबर होता है तो कच्चा रबर होता है बिल्कुल नेच्छल फॉर्म में जाब रहाँ इसमें क्या करते हैं कि वकानाजेशन करने क्रवर्ム कंपने से पहले ये जो क्या करण के कûtर देटेंगे दाल देते हैं 對edel तू जो रबर बनेगा उसमें वेरिंग केर्क्ट्र बढ़ जाएगा मतलब कि वोता जलते चलते हैं कि उतने लगता है तो ऐसा चीज ना हो उसके लिए क्या करते हैं कि हम लोग फिलर कर देते हैं ठीक है जिससे उसकी लाइफ जो है वह और बढ़ जाती ठीक है तो यह क्या होता है याद हो गया और क्या करता है किया करता है इसको बूस्ट कर देगा या किम करेका किशा तो यह करेगा जलदी बढ़ा देखा। नेक्स्ट क्या है शुवल होता है वो नेचरल रॉबर के बनते हैं he है आये इन बॉल्कनायज़ रभर्ड जो वकाम ऊसे के बाद जो इसको वक नर址 बोलते हैं वह उसका瑬 ज़ूर्बर Classic जो हो गया घलक्ते शूटिक कार टायर जूम्ट होता है वह क्या होता है क्यूत यह लोग फिलर भी करते होंगा हे जिंड 캐데 वह अगया सब्सक्राइब नहीं हो समझ में आ गया इसको नोड़ान करो आगे हम देखते सिंथेटिक रबर ठीक है बच्छो अच्छो एक दुद्ध पॉइंट और था ठीक है बाते वलकनाइश की बारे में कि वलकनाइश जब कर देते हुना नेच्रल रबर लिए अरे कूड रबर में तो नेच्रल प्रम में जब रबर लिए और उसमें ऐसल कके रहे हो तो वलकनाइश रबर होगया यह वलकनाइश ज़ादा यह जिल होता है है कॐन بالれた और और क्या होता है इसका टेंसस्रंथिन ज्यादा होता है किसका फिल्क नघिस अबर कर लेना समझे आ गिया वअन करने के बाद वअला गोन आइशंड पर जो फोता है उसका एलसिग्स लाचिट्व पन ज्यादा हो कि यह होता है द्टिक सब्सक्राइब थे जादा होता है कि अब चलो तो चलो नेक्स देखते हैं सिंथेटिक रबर क्या होता है ज़र समझतें इस इंथेटिक रबर लिखा हूँ है पोलीमर आफ 13 इसे बना होता है ठीक है, वन्ट्री विट अट इसका मोनुमर हुआ, नेच्वर रबर प्लस वाटर पूफ। उस्सिंपल लेग्विज में लिखा है, बहुत बढ़ा लैंग्वेज ने लिखा है, सिंपल लिखा है, कि नेच्वर हूँ, उसमें वाटर पूफ की क्वाल्टी अड हो जाए, और और बढ़ जाए हम उसका अटाइशा है अगर कुछ दो सिंथेतिक कि रभर कहला है किला है मुझल के लिखा है मोग ज्यादे लचिला होता है ठीक है इसको फ्लेक्सिबल कर सकते हैं ऐसे ऐसे से कर सकते हैं टॉसे यह जितना दिन चलता है उससे जाए दिन चलेगा बस देखो नेक्स्ट होमोपोलीमर इसार का मलब सिंथेटिक रवर तो होता है और को पोलीमर पता है पता चुके है तो सिंथेटिक रवर दो तरह से डिफाइन होता है सिंथेटिक रवर होता है एक को पोलीमर ठीक है तो हमोपोलीमर का मोनमर होता है वह तो इसके ब्यूटाइन चार यहां पर क्या है तो घी पर कुछ भी हो सकता है हो सकता है CS3 भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है ठीक है और ऐसा कोई structure हो जिसमें कि G के जगर पे तिनों में से कोई एक हो और ऐसा को structure हो तो इसको बोलेंगे कि यह homo polymer synthetic rubber है समझ में आ गया प्रेजन्स में homo polymer synthetic rubber बन्ता है द्हान करना homo polymer synthetic rubber geogler nata catalyst के presence में बन्ता है समझ में आगया इसका formula मैंने लिख दिया है यहां पर यह जो formula है यह formula क्या कहते हैं फिक्स नहीं है यह फिक्स फर्मुला नहीं होता है इसका लेकिन जो पॉपलर हो में लिखा है टी आए-C-L-4 CH2 का हो gj कर दोख हो एक के मैं वहां पर था मों क्या नहीं हो सकता है क्यों कैसे बनता है कि कब हो होगा कब नहीं होगा सब्सक्राइब कोई चर्चा नहीं करने वाले हम बस समझ लोग कि यह popular है इसको ध्यान में रख लेना पिसल फोर के प्रदिंस में हम लोग पोल्थीन भी बनाता आगे पड़ेंगे हम वैसे पोल्थीन भी बनता है ठीक है बच्चों तो आगे देखते हैं कि आगे हम लोग सिंथेटिक रवर क कर रहे हैं तो उसमें एक बहुत बगश्यंपल जो आता वी आता है नցयोपरिन का है हमारा ही sr है मतलब हो मोपोलीमोर सिंथेटिक रवर का बहुत बगश्यंपल है तो फटख च देखते हैं कि नियोडति क्या होता है पहला इपर सृशं इंथेटिक रबर manufactured in large scale यह पहला synthetic rubber है इंसानों के द्वारा बनाया जाने वाला पहला rubber है जो कि बहुत ज्यादा मात्रा में बनाया गया था यह पहला rubber आता है synthetic rubber कि कौन आता है नियोप्रिन सेकेंड पॉइंट है औल्सो कॉल्ड डाइप्रिन यह बहुत जगह नहीं मिलेगा तुम्हें लेकिन फिर भी एक्जाम में पुछा जा सकता है कि इसका अधर नेम क्या है वो है डाइप्रिन ठीक है इट्स मोनोमर इज मॉनोमर इस किससे बनाया गया यह बनाया यह आपका क्लोरो फृटरिण से रोफिंट क्या होता है इसका एफ लॉटक यह और यहां और यहां यहां है तो यह एक धेडवल यहां आ गया फिर ईक दो तीन एक दो सीघ्वाद यहां पर यहां गया हो गया है तो इस तरह ट्रीन हो लगा दो जाएंगा हो गया अजया हो गया है ऊट्रीन है न यह वह दूसर बना इन का श्रक्रट है न पर डूसर इस लिख विड़ जाएंगा है और तरह से और एक्जाम में भी ऐसे मलब कि ये इस्ट्रक्टिर जो इनने के लिखके देगा वैसे बोल देगा कि सी कितना है चार ना सी ठीक है ऐसे दिमाग काम करने दिए लगा हुआ है और सील किसे पढ़े थे क्लोरोप्री में पढ़े थे तो फिर बना इसका स्टुक्चर तो इसका स्टुक्चर हो गया जहां सिंगल बॉंड कर देना बस तो पूरा नियोप्रीन का स्टुक्चर बन जाएगा ठीक है यहां पर इस मोनोमर किसका कछा इस उसका स्टुक्चर एसा होता है उसका स्टुक्चर बन गया है तो एसे खूरोप्रीन बन ऐत से बना दिया रहता है और बनाने के बाद क्या गिया रहता है तो देखको यहां लिखा हुआ है कि Kloro Pinyrmene बनाए उसके बाद किया है फ्री रेडिकल पोलीमराईशन किए किसके परजेश में जिगलार नाटा बहुत सारा क्लोर्ट बन गया मिल गया तो इसे को बोल रहें नियोप्रिंट तो यह हो गया आपका पास देख तो यह फिगर आपको दिख रहोगा तो यह होती है उसे फोर पेट्रोल ठीक है और और कंटेनर सांट जो और यहां पर और यहां पर और कंटेन करते हैं उसमें भी आपके नियोप्रीन होता है क्योंकि जल्दी आज नहीं पगड़ता न सीजिसी बात है इंसुलेश कर जहाँ जाना है उससे चलिए आता है उपर और होती है बती है बहुत सारे पर यहाद कर लोते हैं नीयॉप्री mister से बनता है नीओप्रिन क्लोरोभीन से बनता है ऑसके बनाग में आ सबसे बड़ी बात इसके कि जल्दी आग पकरता नहीं है नॉन इंफ्लेमेबल होता है तो अब कहां यूज करोगे पैट्रूल के जो पंप होती है उसमें हो गया आपका क्या होता है ओयल कंटेनर हो गया ऑटो मुबाइल सगार यह वैरिया हो गयी और क्या हो गया यह सब जग पोलिमर सिंधिक रफटेंगी कि यह होते हैं और क्या होते हैं समझते है तो पहला आपका sis क्या है उने यह जी से कहते हैं थेक्रीट क्यों क्यों देखों यह अंद आधाना अस्टरी Rs Tax google फूर फूर मुए इसका किसका SBR कि मावन मैं एसका स्टरीन डुटटे टन रबर यहांसे इस उठाया यहांसे स्टिर इए यहांसे रूटाया तो इसबी और याद रखना यह किस से बना हुआ उपकोस तो यह दिखाए आपका पहला जो है और यह ब्यूटाइन का structure यह ब्यूटाइन मैंने बोला ता पहले ही कि कोई भी Synthetic rubber हो उसमें 13 butadine तो होगा वन त्री बूटडड़न होगा चार है तो रहे गा और एक स्ट्रा तो रहेगा क्योंकि को पॉलीमर है क्या रहेगा इसमें ब्यूना इसमें तो इस्टरीन रहेगा यह स्ट्रीन है ऐसे मिला जुला कर यह यह बनता है ठीक सों इसको अपको इसको आपका एक्राइलो नाइट्राइल एक्राइल नाइट्राइल तो आपका ब्यूणा यहां पर होता है और यहां कोई आरा कि कोई है यहां पर सुसर यह था रोग नाम बोलना पर तो यह एक्राइल नाटराइल है तो बूताइल रबर यह आपका को परीमर है यह किस से बना है आई सो बूतलीन से इसका स्ट्रक्चर हो गया अग्याना तो यह गया तो घ्राइल फिक्स हो जाएक तो आयो इसका क्या होता है इसका क्या होता है बच्छों यह आपको देखो यह प्रोपर ली और यहां पर श्रुक्च्चर हो गया इसमें तीन आगे तीन आगे और देखो ऐसे बोल सकता है कि बताओ होताओ ब्युणा एसमें हम लोग यह यूज करते हैं इसे बताओ व्युना एन में या एबियस में इसमें क्या हम ये यूज कर रहे हैं देखो तो अधान सम्यक इस हैं है, आखे खोल के रखो, ठीक है, C8-h8 है, देखो, 6 कारवन, 7 कारवन, 8 कारवन, 8 कारवन, 8 कारवन हो गया, 5, 2, 7, 1, 8, 8 है तो स्ट्रीन को ही बोलते हैं, ये स्ट्रीन ही है और ऐसे भी लिख सकता है, तो दिमाग धुरा खोल के रखो, कुछ करें नहीं है, आपको इतना कि ऐसे पूछ सकता है ठीक है दिमाग खोल के रखना एक तो कुछ न प्रैक्टिस करो गया तो समाज में आ जाएगा बस हो गया आपका यह हो गया ठीक है बच्चो तो आपको क्लेर दिख रहा होगा साला चीज है तो इस तरह से आपका लिख सकते हो इस तरह इसको भी लिख सकता है किसको वंत्रे बीटाइन को कैसे लिखाएगा देखो इसको लिखाएगा देखो इसको लिखाएगा कि नहीं यहां होता है अगे देखते हैं और फटाफर देखते हैं कि व्यूना एस और न क्या होता है फटाफर देखके इसको नजरे के सामने से हटाते हैं न विवना एस क्या होता है बीवना इसको SBR बोलते हैं फटाफर लिखो लिखना इस नहीं लिखवा चुक्क है वं त्री बीटाइन इस तरह का इन का मतलब कि अब इतने लगा रहे हो मोनोमर कितने मोनोमर टाइस करोगो उतना एन होगा तो इतने मोनोमर लगा हो गया और जितना लगा वहां लिख दे इसमें हम लोग एने यूज करते हैं अम लोग ग्माइस में याद रखना क्या यूज करते हैं सोडियम किसमें च्रोको सब्सक्राइस करने समय जो एजेंट यूज करते हैं से हम पुलिमनाइजिंग एजेंड बोलते हैं जैसे कि सोटियम यहां पर यूज कर रहे हैं किसमें भी उना स्ट्रक्चर हो गया फटा इसको याद किसे करोगे देखना छे कारबन यहां पर एक दो तीन चार पाच छे कारबन है एक को छोड़ का डबल बॉंड लगा देना टायर की करते हैं टो यह उता है अपका बॉण एस बीर्ण ब्रक्चर चाइब यह उच्च करते हैं ंव्लोंग फ्लोंग इस लिवाड़ जमीन पर टायर्स लगाता है इस तरह के टेल्स होते हैं उसके तो यह होता है आपका ब्यूच करते न में से यहां किया जाता है यहां किया जाता है अप्टेट पाई पॉलिमरलों से यह बना रहे है क्या इसको बोलते हैं फ्री रेडिकल को पोली मरेंजेसन फ्री रेडिकल को पॉलिमरे में इसको ठीक है अगर किसी के दिमाद में यह आ रहा है कि सर फ्री डैडिकल को पॉलिमरे जानने की अभी अवेसकता नहीं है क्योंकि मैंने आपको बोला कि यह जो है पार्ट है इस वीडियो के बाद में बताऊंगा कि वह क्या होता है ठीक है वैसे एक्जाम के परपस से बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है और जो इससे बेस्ट रॉक्षिन आते हैं वीडियो के इंड में आपको क्लियर कर दोंगा ठीक है ओके दिन आते आते हैं दिन आते हैं नद इंबी आर रखोस्ट और आख लिए चार बाच्छे शेक ने एक को चौर कर दो लागा देना बस अंतर क्या रहेगा कि लाश्वाल में सी एं भी लगा ना इसमें बस तो ब्युना एं हो गया ठीक है ओके देखते जा यूजा यूज करते हैं और ऊपर जो न रगाते हैं वह न रभर लगाते है वह विवना एंड रबर होता है ठीक है नोट करो इसमें एक इक्स्ट्रा मैंने नोट लिकाए है कि कोल्ड रबर क्या होता है तो कोल्ड रबर जो होता है वो किससे बनता है भाई पॉलिम्राइशन ओफ ब्यूटाड़ाइन ले लो ठीक है और श्टरीन और श्टरीन केतने डिग्री पर रख दना है फाइब डिग्र ठीक है और बच्चों कि आपको अगर पता होगा अब इक्जाम में लिखे सकता है तो इसको याद रखो आगे बढ़ते हैं तो बच्चों अभी आपको मेरा चेहरा नहीं दिख रहा होगा चेहरा नहीं दिख रहा है इसका कारण यह है कि अभी जो में कुछ स्लाइड आपको सियर करने वाला हूं वह स्लाइड में मेरी नेजर में बहुत इंपोर्टेंट है और मुझे लगता है कि मैं जो स्लाइड दिखाऊंगा उसका क्या करना है आपको स्क्रिन सोट ले लेना ह ठीक है यह जो लिखना मुझ छोड़ना लिखना तो है प्लस स्क्रिन सोट पिलेना है सोते जागते इसको परना ठीक है यह कुछ और तरह के पॉलीमर है जो जिसका रियक्शन है और इसको यूजेज कुछ है तो इससे सवाल आते हैं और आप इससे मैं चाहता हूं कि आप इ एडिपिक एसिड जो लिखा हुआ है लेफ्ट में और एक है आपका हेक्सामिथलीन डायमाइन ठीक है इसको आप 280 डिग्री सेल्सिस दोगे और हाई प्रेशर दोगे तो क्या होगा बच्चो कि यह आपका बन जाएगा और नायलोन 6-6 आपको दिख रहा है नायलोन 6-6 से स्टक्चर यह नायलोन 6-6 का स्टक्चर होता है याद करना बहुत इज़ी है बच्चो CS2 का hole 4 लिखा हुआ एक जगह और just CS2 का hole 6 लिखा हुआ है बीच में CO-NH है और left side में CO है और right side में NH है बस समझना CO है नह है बीच में और left side में CO है और right side में NH है ठीक है और ब्रेकर बन कर दिया एन यह बच्चो एडिपिक एसीड को डाई बेसिक एसीड भोलते हैं डाई बेसिक एसीड ठीक है इसकी बैसिटी दो होती है बैसिटी दो होती है नेलोन Shifts to Condensation Polymerization से बना जाता है, लिखाव है सब में Condensation Polymerization मतलब की सब Condensation क्या होता है बता दा दीन है आपको तो संसे a championship k به माज़न से बना जाता है बच्छो, इसका यूज किया है।ि यूज मे किन सीट्स सीट्स जो हुती साफले जातकी है इसको बनाने में यूज किया से बनता है और इसका टेंसाइब स्ट्रेंट बहुत जादा होता है थिक बच्चो नायलोन सिक्स्टेन फटंट हम लोग निएक्स देखते हैं आठ ब्रैकेट में दिख रहे होंगे और एक COOH का और एक राइट हैंड COOH का हाना तो कितने होगे टोटल दस करवन होगे इसमें दस करवन होते हैं और यह भी बच्चो डाई बेसिक ही होता है इसकी बेसिटी भी दो ही होती है ठीक है यह देखो नेलों 16 ऐसा होता है समना आग वही बात है और राइट में नेच है बस और उसको अनसे बंड कर दिया गया है यूज़े इन मेकिंग गार्मेंट्स कारपेट जाईर कोर्ट्स रोप्स, मतलब कि यह गार्मेंट्स होगे बच्चो अना यह गार्मेंट्स कपरें वगएरा नेलों 16 के बनते हैं, तैयर कोर्स इसे टायां कोडस कोण भकाता है, इसके इसट इसो परलोण L भी बोलते है, इसका है कि जते ही बदा बार भज़से सका मुझा भकाता है, ठीक है इसलिए इसे कोई scientific reason नहीं है तो कोई बच्चों बजा कैसे है यह बीच में आपको दिख रहा हूँ केप्रो लेक्टम को आप 260-280 degree Celsius से दोगे इसको Kelvin में चेंज कर सकते हो एक पॉइंट और लिखना बच्चों कि नैलोन में polyamide linkage होता है याद रखना पूछा गया था कि नैलोन में polyamide linkage होता है कि नहीं तो हाँ होता है पॉइंट लिंकेज होता है नेक्स बच्चों आपको दिख रहा होगा LDPE low density polyethylene यह क्या होता है बच्चों यह एन इथलीन से बनता है मनलब CH2, CH2 लगा दिए बहुत सारे 200 degree Celsius temperature दे दिए 500 ADM pressure दे दिए और season के presence में होता है बच्चों और यह क्या बन गया polyethylene यह क्या होता है free radical polymerization से बनता है इसका point लिखना बच्चों कि low density इसकी होती है low melting point भी होती है transparent polymer है बच्चों यह और इसमें tensile strength moderate होता है ना ज्यादा ना कम इसकी toughness बहुत ज्यादा होती है high toughness होता है widely used as packaging material इसको packing करने में युश करते हैं जहाब जो हम लोग यह LDP का युश करते हैं and insulation for electrical wires और जो wire wire होती है उसकी insulation जो होती है उसके उपर जो परत होती है जो हम देखते हैं wire में होती न उपर से cover तो यह LDP का ही बनता है और यह branch structure होती बच्चों यह branching में आती है ठीक है बच्चों उसके बाद निस देखते है HDPE इसको बोलते है high density polyethylene यह कैसे बनता है बच्चों तो यह भी आपका इथलीन से ही बनता है इसको कैसे बनाते है इसको temperature देते है एक सुसाथ डिए से साथ एक तेम प्रेशर देते है बस लेकिन यह जिगलर नाटा है catalyst के presence में बनता है बच्चों और यह आपका स्ट्रक्चर हो गया polythene का CS2 single bond CS2 और एन लगा दिये बहुत सारे अगर लगा रहे हो इसका density जो हाई होता है melting point भी हाई होता है एटальная सहलुक्त होता है ब्रॉक्त ने लगास पर देख रहे होगा तो इससए कर विखता है आपको और जो देखता है लेकिन फोर बहुत दीकता है हना ऩे उता होता है ằगे यूज याजा जाता है ठीक है बहुत बार पूचा गया है यूज कहाँ है इसको आपको बोलते हैं हाउस्वेर बच्चो यह हाउस्वेर्स हो गए बोटल्स ट्वाइज इसमें आप यूज करते हैं यह लिनियर स्ट्रॉक्चिर होता है बच्चो याद रखना नेक्स आपको दिख रहा हो बच्चो मेलायमाइन फॉर्मल डिहाइड रेसिन यह कैसे बनता है तरह मेलायमायन को बच्चो और फर्मलियो गया इसको प्रनाशं करें तो यह बन जाएक आपका मेलायमायन फटोहरे है वह रहे बोल देता हूँ चोडना नहीं आपको दिख रहा होगा और फिर क्या लगा हुआ है तीन बार देखो आपको याद हो जाएगा यह हाट पॉलिमर होता है बच्छो वैडली यूजिन प्लास्टिक अन ब्रेकेबल क्रोकरी प्लास्टिक का जो अन ब्रेकबल को जो होती है न बरतने न चीजे होती है तो यह बन अगर बैसिक है और बैसिक है भी रहे हो तो जल्दी तोटेगे निया बहुत ज़्याद से फेक तो यह जल्दी नहीं तोटेगी नेक्स बच्छो बेके Sug लाइट आपको दीख रहा होगा कि यह कैसे बनता है ओ ओ मिंस और्थो और्थो हीड्रोक्सी मेथाइल फ्नोल और तो टूमेह एड़्डोक्सी मेसा अनल से बनता है और तोस्ट आब हुता तो इसको बोलता है और बोलते हूं तो नगוצे यह दिक है यह ना बच्छो पी पी- में टूरक्ड लगे है पर दोनों को प्रेमराइज किये बच्चो तो यह आपका बैकलाट का स्टक्चर थोड़ा है तो ड़ने की बात नहीं है दो तिन बर देखोगे तो द्यान में आ जाएगा एक क्रॉस लिंक होता है ठीक है बच्छो यूज कहां करते हैं इसको यह भी हम लोग वायर इंसलेशन म नहीं रहेंगे ठीक है कि यहाद रखनाः इस फ् turnedनो है तिन ब्रक्रण अरुज किया जाता है वाश्ट में इसको यूज किया सब्सक्राइब करना होता है वाटर निकलता है याद रखना करनेसिशन रियक्षिण में वाटर वगर निकलता है तो इसमें भी वाटर निकलता है तो यह यह तो यह यह ख़्या ठीक है, इसमें भी कैलिस यूज करते हैं बच्चों, कौन सा जिंक ऐसेट और क्या और इसको बनाया तो इसको क्या बोलते हैं डैकरोन या टेरलीन दोनों क्या होती है पॉलिस्टरी होती है तो इसका स्ट्रक्चर यह आपको दिख रहा होगा पैंजिंग लगा दिया है और बस एन कर दिया इसको बनाने में यूज किया आता है ठीक है इसे कप्रे बनते हैं टेफलोन यह बच्छो लास्ट है यहां लोगा टेफलोन टेफलोन को हम लोग पोली टेटरा फ्लूरो इथीन ही भी बोलते याद रखना है बहुत बाग टेफलोन फ्रूरो इधीन लिखवा जो क्ये बहुत बो के कहा इसका यूज के रिखा तरह के नॉन स्टिक पायन देखते हैं इस लिए नॉन इस्टिक ही होता है अधिक पकता नहीं है और इम टांट जालने में गढधे हो लागई तो यह का बच्चो आखिरकार हो गया आपके इंपोर्टेंट पॉइंट्स ठेक है अब हम लोग पढ़ेंगे बच्चो बायो डिटेबल पॉलिमर जो की मेरा चेहरा देखने के बाद ही स्टार्ट होगा ठीक है बच्चो चलो आगे देखते हैं कि टेंट नंहें ड़े सकते तो कैसे रहोगे होगे लुग जला गया तो क्या हो गया बुड़ा मान गया आगे पड़ते लिमर स्टार्ट करते आगे बड़ते बायो डिटेडिवल पॉलिमर ठीक अब खताम होने माला चप्टर तो थोड़ा सब रखो ठीक है सेकेंड लास्ट टॉपिक ही है बायोड डिग्रेडेबल पॉलीमर नाम से क्लियर है जो बायोड डिग्रेडेबल हो ठीक है डिगलडे इंजाइम प्रोड्िस पर्ले क्रोड़ एक का लिए चीटो नाज से क्या होता है ctGL कि कि अराम से हमारे century environment में क्या होता है इसका, नांस ho जाता है, खत्म हो जाता है environment में ठीक है, कहीं न कहीं ये हमारे इंवर्मेंट को और फायदा ही पुझाता है, क्योंकि अगर ये बायो इंवर्मेंट के लिए और हमारे इंववंडमेंट के लिए काफी अच्छ होता है अब भी से पलिथीन ले ले लो पलिथीन क्या है क्यों हुँआ फॉर SHE COige अा वह हमारे में भूल नहीं सकता था उनका वह कई सालो अरबो सालों तो कोई परा रहता जहानपर है तो हमारे और हमारे अर्थ के लिए हुआ वह बिलकुल ह्खराब था तो ऑग्योर नहीं था जो व्यशनंसद्द वूंपस जफ़ी किसी में जाएगा मिल जाएगा कितर में समा जाएगा टेक कितरें तो हमारे इंवर्मियंट और अर middle पॉलिपली यूट्स चत्राइम कि पिसके व winning expectation जोवानिक होंने तक बैंदी पॉलिबशक शीधा होता है एक यह पर रहे हैं यह पर होता है तो यह पहला एक्जामपल जो बायोड़ीदेबल पॉलीमर का वह पी एच वी ठीक है इसका थोड़ा नेम है लेकिन मेरे सुटेंटो डरना नहीं है डराना है समझ गया किसी भी सिलेबस को किसी भी सब्जेक्ट को हमेशा डरा के रखना है डरना नहीं है तो देखो पी से मतलब क्या है पूली हाइड्रोक्सी है ना पीएट से हो गया आपका बी से आगया ब्यूटरेट सी यो बीटा यहाद करते हो दीदे दुति इन बार तीन बार आपको याद हो जाएगा यह बंत है बच्चु अब्स दिख़ रहा हुआ ये श्ट्रक्चर यह क्या है देखना देखने हैं यहाँ पर नहीं यहाँ से शाल करें कैके यह कि यहाँ से अपिद्ग पहले आता, एक दो तीन प्रेटरोक्सी और फिर कितने हैं इस तरह यह क्या होगा बचाओ अपने खुद से करो अगर आप लोगो आ जाता है तो अपने को कमेंट करो कि इसका नेमिंग किया होगा ठीक है इसका थ्री है डॉक्सी बताते हैं मैंने कैसे होगा क्यों तीन पर लगा हुआ है यहां से स्टार्ट क्यों नहीं किया है तो एक दो तीन प्यार है आपका ओएस तो हैट रोक्सी हो गया एक दो तीन चार चार है आपका थे याद हो जाएगा ठीक है यह आपका ये आपका यह बीग का स्ट्रक्चर होता है सबस्क्राइब यहां पर यहां और दोटीबे देखो के ना में बोल रहा हूं आपको लगए हुआ है याद करना फिर भी मुश्किल है लेकिन सच में बताओ मेरा विश्वास रखो कि तो याद हो जाएगा ठीक है तो आगे वरते हैं बच्चो और देखते हैं कोई बैयोडिक डियेवल पॉलीमर क्या होता है एक नेलोन टू एलोन शिक्स नेक्स अमलोन देखने वाले वह देखत इसको कि यह कहां पैकेजिंग होता है यह यह लगाया भी पिस बीठ त जहीं है आप जो खाते हों द्वाते केपसुल खाते हो पर उता है है कबला जो है यह इप इस विएपिका बना होता है यह घृण यहाता है हमारे सरीयर में जाकर और अर्थों हावना पर बिख रहे हैं और तो पैडिक दिखने इस तरह की डिवाइस में अपका पीएश्य भी यूज किया जाता है पेडियू क्या होता है कि बैक्टेरियल डिग्रेडेशन में जाता है दूसरा नेक्स्ट क्या आपका बच्छो कि ये बोथ मोनोमर जो होते हैं प्यास बिकार साय थो किया सथे जो डोनों मनूमर होते हैं, धुजी मिद्व होते हैं, MA, अफको जोइन मिद्वन रोगे। स्मांग सीת阪ल बैन्ड हुँ ओ फिर हखो यहां को और हैगा हेडा कर भण और फिर यहां पुथर क्या है हर्फाlex हो गया किया हम थह स्यंदेख का हूब इस भी भी ठीक है नोट कर लो इसको फटाफट हाँ तो बच्छों नेक्स देखते हैं नेस्ट बायो डिगेडेवल पॉलीमर क्या है नेक्स्ट है नाइलोन टू नाइलोन इन दोनों को मिलाया गया नेलोन टू नेलोन शिक्स बन गया यह इस्ट्रक्चर है और मैं बहुत बार फिर फिर बोलूँगा कि देखो फिर से आप पास आके बोल देता हूं किसी का भी इस टॉट्फ नहीं है ठीक है आपको देखने में लंबा चौरा लग रहा होगा किसी का इस टॉट्फ नहीं है याद कर लो ठीक है याद कर लो और एक बहुत बड़ी बात में बोलूँगा फिर से की देखो जैसे कि यह यह है तो इसको ऐसे भी सकता है एक्जाम में तो दिमाग खोल के रखना इसको भी सकता है इसको भी ऐसा लिख सकता है ठीक है तो दिमाग खोल की रखना बस इतना कहूंगा और कोई भी याद करना कठिन नहीं है जो याद करते हो यह लिख लिके प्रैक्टिस करोगे वह भी अच्छा है जिसे भी करोगे जैसे भी कमफ़टेवल हो याद कर लो ठीक है मुश्किल स्थृट टाइम लएगा और पेसंस रखो हो ठीक है इसा यूज देखते हैं यूजिन ब्रिसल ऑफ तूथ ब्रस देखो दो तीम में आप देख नोटिस कर रहे होगा कि एक ही टाइप की पोलीमर दो तीम जगह यूज हो रहा है तो देखो ध्यान रखना कि कुस्चन में आपको वह दोनों नहीं देगा ठीक है कोई एक ही जाइँ देखा इस तरह से कि फेल डिसल ऑफ तूथ जिल्व यह जो तरह से समझत Medien ऑफ native उन्हिकल एंटेमेट जो मूजिकल निश्टरूमेट उकर मारे मसफेयर गितार रहे रहा रहा हो कमेडि़िन ऑब यह ऊससे जो जो स्ट्रिंग होती है जो क्या होते है इसको floo लोगों बोलते है ना दागा, दागा नहीं यह वो बनती है नेपाइब भीजेवर है भीज助 settled Susie यह हुगयाuen ऍपर इंपाई बाइग लास्ट यहां भानेज़िश भाइबास क्रता है उसके बाद एक छोड़ी आसा टॉपिक है बस बस सब रखो तो रखो खतम ही होने वाला है ठीक है तो बच्चों लास्ट आ गए है लास्ट बायोडिगेडेडेबल पॉलिमर क्या है वो है आपका पोलीग्लाइकोलिक एसीड एड पॉलीलेक्टिक एसीड पॉलीग्लाइकोलिक एसीड यह ऐसा बाइओ डिडिडेवल पॉलिमर है जो रोज मर्रा की जिन्दगी में हम लोग यूज नहीं करते हैं हाना यह कौनी यूज करता है जनकार है सचरस क्या होता है कटशता हैっていう जिरा लग जाता है उसक्रREE करता है डॉक्टर टाका मारता है और बोलता है कि आपको टाका खुलवाने की जरूरत नहीं है होता है कि शाधिन बाद आ जागे गां कभी ख़ुलाना नहीं है क्यों नहीं क्यों को टाका है कुछ दिन के बाद आटॉमेटिक हमारे बॉडी में डिजॉल्व हो जाएगा वह बाइलेडेबल हो जाता हैं अब्सॉर्ब कर लेती है वह में हमारी बॉडी पाइडेबल होता है, Dextron was the first bioabsorbable Sacher, ठीक है, Dextron जो था वो पहला, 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 पहला bioabsorbable Sacher था, Dextron, Dextron क्या है, POLYSTER है, याद है, POLYSTER है, POLYSTER है, तो यह पहला बना था जो कि हमारे बॉड़ी में क्या होता है घुल जाता था पहला इसा टाका था टेक्स्ट्रों और यह पॉली क्लाइकोलीक ऐसे पॉली एक्क्रिक्स ऐसे समझ में आ गया यह भी हमारा बहुत सक्सेस्पूल क्या है biodegradable है सचर है जो कि हमारे body में घुल जाता है खतम हुआ biodegradable अब एक last topic है उसको करते हैं फटाफट खतम करते हैं चलो बच्छो नोट करो इसको हाँ तो बच्छो अब last topic में आ चुके हैं हम लोग अब polymer खतम हो गया ठीक है last topic फटाफट करते हैं इसको क्या बोलते है average weight of molecular mass इसको क्या बोलते है number average of molecular mass मतलब average weight of molecular mass और किसका number average of molecular mass दोनों का ratio को ही PDI बोलते है PDI का full from होता है polydispersity index याद हो गया अब देखना फर्मुला समझ गया अब समझो feel इसका कि यह होता क्या actually feel समझो देखो PDI tells about heterogeneity heterogeneity मतलब कि जैसे होता है homogenous कि एक जैसा तो hetero मतलब कि अलग-अलग hetero मतलब अलग-अलग different ठीक है तो आपके जो polymer है उसका जो monomer है वो एक type का है कि नहीं एक molecular mass का है कि नहीं या अलग-अलग है इसी के बारे हैं बात करता है तो थोड़ा सा सब्रकों बताते हैं देखना जिसे कि अगर MW और MN बड़ाबर हो ठीक है तो क्या कट जाएक दोनों बड़ाबर है तो आएगा क्या पीड़ाइक भलू क्या जाएगा ये वन हो जाएगा कट जाएगा दोनों तो वन हो गया और वन हो क्या बोलते है Mono Dispersed Mono Dispersed का मतलब ये है देखो समझना थोड़ा सा ये मैंने एक बनाया मालो पॉलीमर है ये अब देखो ये जो मैं बना रहा हो बिल्कूल एक जैसा लग रहा है थोड़ा बहुत error हो सकता है मैंने कोशिस कर रहा हूं कि सब जो भी डॉट बन रही है इसमें वो एक जैसा हो ठीक है तो देखो इसको बोलोगे कि इसका पीडियाई वन है पीडियाई वन है क्यूं क्यूंकि इसका MW और MN जो है वो दोनों बराबर है और इसको बोलोंगे हम कि यह मोनो डिस्पर्जड है मोनो डिस्पर्ज का मतलब क्या हुआ कि इसमें जितने भी जितने भी आप केमिकल यूज कर रहे हो कोई भी केमिकल अगर आप यहां पर जो भी यूज कर रहे हो उन सबका मोलर मास सेम है उन सबका वेट सेम है सबका वेट सेम है सब एक तरह के केमिकल है यानि सब एक तरह के है तो अगर मालो की कोई polymer है और वो एक ही तर के मौनो मॉस्ते बन रहा है एक ही तरह सके उसमें एक स्चाने कि तरह के इसका राएगा इसका मतलब कि जितने भी नैचुरल पॉलीमर है वो मोनो डिस्पर्स होते हैं मतलब क्या नैचुरल पॉलीमर तो जितने भी नैचुरल पॉलीमर है बच्चो वो मोनो डिस्पर्स होते हैं मतलब इसमें एक ही तरह का एक ही तरह का केमिकल यूज होता है ठीक है तो मोनो में लिख देता हूं जब MW greater than MN होगा और यह उपर वाला बढ़ा होगा और निचाल छोटा होगा तभी तो यह एक से बढ़ा आएगा सब्सक्राइगा तभी जाकर आपका एक पॉली डिस्पर्ज कहलाएगा पुली डिस्पर्ज का मतलब कि जो आप पॉलीमर लिए हो वह प आक आक एक एसा है एक ऐसा है एक असरी कैसा है एक कैसा है कैसा सब अलग तरह का मांस और और MN क्या होता है number average of molecular mass याद हो गया ये निकालने का formula है ये क्या है आपका formula MW निकालने का और ये formula है आपका MN निकालने का इसका मतलब क्या होता है summation मतलब जोड़ना तो देखो डियाटिक में नहीं जाओगा अपसे formula देख लो ठीक है इससे best question अभी तक तो देखाने गया ह कि आया है कभी और अगर numerical बात कर रहा हूं ठीक है polymer से जो भी आता है आपका theoretical question नहीं आता है ठीक है तो एनाई माई बताए तो फिर बीसे समझना ध्यान से जिक है एनाई एमाई तो एनाई का मतलब आपका हो गया कि एक ही तरह के कितने मोलुक्र माज से मालब देखो जिसे क मैं आपका म मंलोल कमास जिसका आप ले रहे हो वह माई हो सकता है या आप एम जे ले सकते हो अरे एक स्वायगा हो अर्गिंटने मह उसकता है इन बताएगा इन बताएगा इनके बताएगा ठीक है उसा जोड़ दो और एने-एम आई-मै से डिवाइड कर दो तह यह क्यों हो इतने तरह के इतने क्या कहते हैं आपके तरह के मोनोमर है एक पोलीमर में जिसके मास M1 M2 M3 ठीक है और M4 है समझना थे ठीक है तो अब इसका आपको निकालना है MN तो कैसे लिखोगे ऐसे लिखोगे आपका एमन निकालने का तरीक है और यह बन गया आपका एमन निकालने का तरीका ठीक है बच्चो तो यह हुआ आपका PDI complete समझ में आ गया फटा फट देखते हैं एक नोट लिखना ग्लिटल क्या होता है तो ग्लिटल कैसे बनता है इथली ग्लाइकोल और पेठलिक एसिड देखो यह इथलीं ग्लाइकोल का इस्ट्शर हो गया थिके इन दोनों से हम ग्लिटल बनाते ही अजब रिप्र योप युज़ कर नियुज़ भर हुता है जो पेंट होती युक हिटे करते हैं तो स स्यंदैंद refugee करने में ही यूज़ होता है ठीकर है फेत करने में चल्डिया चलुब बढ़ीन तो नौलक पैंट्स हो गया ठीक है एक छोटा सा टोपिक थोड़ा थो लास्ट बिलकुल लास्ट दिए बिलकुल लासो सबलेक फेले चोड़ा सब्भूस प्लास्टी कूछ धाया था इसलिए बता रहा हूं जबूरी है थाइए खेओ फॉलास्टिक होता है बता हूग प्लास्टिक होता है तो आ chicos किया होता है अपार होता है और इसको अगर हमें तो करना है या फ्लेक्सिबल करना है तो यह दोड़ों करने हैं थिक है support करूंगे इसको बोलता है plastic प्लासिटी प्लास्टी शाल क्या है एडिव Дेटीव अधितनों जब कुर्णाने के लिए तुके करने के लिए किसको रिखिवल बनाने के लिए किस प्लस्टिक या ईलस्टोफर को को तो क्या डालते हैं घंड स्थिशाइजर, ठीक है? जुश्टिस साइजर, भॉत तो रिक्षाट और्पर्पस से हैं, वही लिखा है, तो फाल्तों नहीं परहा रहा हूं, सब इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है? हाइब वालिंग इस्टर या हलोलकेन भी बोलते हैं एक होता है डी-ओ-पी जिसको बोलते है डाई-अग टाइल ठीक है पैथलेट ठीक है पी-एच-टी-एच-एल-ए-टी-ई और एक को और होता है बी बी पी ठीक है डाई ब्यूटाइल भी यू टी वाई एल पैथलेट ये तो फीमस प्लास्टिसाइजर हैं क्या करते हैं ये कोई भी हाड और बिटर प्लास्टिक ऐलास्टोमन होता है उसको सौफ्ट करने में हेल्प करता है ये क्या है एक एडिटीव है इसको क्या हाइप प्लास्टिसाइजर का अब बच्चो चैप्टर खतम हो गया अब क्या होगा जान सुनना अब क्या होगा कि दो-तिन स्लाइड चलेंगे ठीक है किस चीज़ का जो मैं बता चुका हूँ वो भी है ठीक है और आपको नया जी मिलेगा आपको उस स्लाइड को आप मैं चाहता बनते हैं आपके पॉलीमर के स्लाइड कर लेना चाहता है कि फैमस पौलीमर के क्या क्याम होते है हैं और एक कुछ-कुछ उसके यूजिज वेगरा हैं आपके ठीक है तो ये दो-तीन चीजें आप लहेगी आपके स्लाइट्स में तो बच्चो अब हो गया पॉलीमर फिनिस ठीक है फॉलीमर समाप्त हुआ अब आप कोई भी कोश्चन करो तो मेरी रिकमेंडिसन यही रहेगी कि आप पास्टियर कोश्चन उठाओ और ट्राइ करो अब ठीक है ट्राइ करो खुछ से बनाओ कुछ सीखोगे और तो सीखोगे तो उसको नोट करो उसको दिमाद में रखो ठीक है अब पॉलीमर खताम हुआ आपका अगले चैप्टर के के लिए मैं कोशिस करोंगा जल सिल वीडियो आये हमारा थो यह वीडियो में विलंब हो रही है लेकिन यह विलंब बहुत देर तक नहीं चलेगी ठीक है तो चलो पच्चो गुडबाई और अल दी वेस्ट